पूरे देश को एडिबाल ओयल में आत्म निर्भर स्वावलंबी बनाने के लिए तीन काम बढ़ा करना पड़ेगा पाम प्लान्टेशन, दूसरा सोया का बहुत सोया बीन का बहुत खेती बढ़ाना पड़ेगा और तीसरा सन, ये करीब 90-95% हमको बाहर से जो तेर और एडिबल ओयल आता है जिसमें करीब डेड़ लाख करोड रुपे दिसका बाहर जाता है डेड़ लाख करोड आप वन एन हाफ लैक्स करोड रुपे बाहर जाता है जिसमें देश को आतम निर्भर बनाने के लिए ऐसे करना पड़ेगा ये 12व एकड का फार्म है हमारे मर्नी साहिराम जी मर्नी साहिराम जी है यहांके फर्मर है और इनके फादर है राजराव जी ये 12वी एकड का ये हमारे स्टेट के प्रेसिडेंट है जो बोने वाले हैं किसान उनका स्टेट का पुरा जब्मे समभालते हैं तो ये थोड़ा सा सेफ इसका जो पोधा का है तो थोड़ा डिफेरेंट होता है ऐसा फूट होता है इसको तोड़ते कैसे हैं फिल शकषे राफ स्टूल से बंची एकषर के फ्रण बाद के कतक करते हैं ये पुरा रत होने का बदूह और निकल रहे पूछ रहते हैं इसको घ्ट का पैन्छी निकहलात ते हैं और ये इसको wram मैं और निकलते है भी आर्वेस्टे करने के लिया, अब यह एक टकर के हमारे राव थाइद एटरांस्पोर्ट करते है ट्राक्टर में प्रॉंग अर यह थोड़ा थोड़ा कम्रेड है। बीड अलगे एंग है लिक है यह जो क्ट करने के निछो घरते है इसे थेल एंग उपर मार। ऊपर वाला इस उल आशो तेल ऊपर आता hay Втор ए Wok तो अपर वाला जो तेल है वो जो है उसको पामोलीन बोलते है जो अंदर जो तेल होता है यह एकदम नारियल तेल जैसा होता है तो दरसल पामोल के बारे में काफी ज़्यादा लोगों में मिथ भी है मैं भी इसको पहले ऐसा सुचता था कि यह जो पाम है यह हेल्थ के लिए उतना अच्छा नहीं है लेकिन इसको यदि पूरा डीपली देखेंगे तो इसमें भी अभी कई क्वालीटी बनने लगे आए अभी तो इसका भी पिछे मलेशा से लोग आये थे और दिखा रहे थे उसमें इतेर कल्टिवेश नहीं हो तो बोलके बलाता फिर भी अभी पूरा हम अच्छा कल्टिव करें पूरा नहीं और वो बोलता था कि इसका भी जो है वर्जिन पालीटी का इसका भी ओईल बनाने का टेकनोलोजी अभी आगे विक्सित कर रहे और इसका जो सीड है उसका ओईल ऐसे लोगों को जा आवेर्नेस नहीं है कि सीड का भी जो ओईल है वो खाते हैं लेकिन वो पूरा का पूरा नारियल तेल जैसे है और एसे जाट भी नारियल तेल है तो एक ही प्रजाती है ना यह की फैमिली है समझे तो फैमिली क्या फैमिली बोलते है उसको पांपांपांपांपांपांपांपांपांपांपांपांपांपांपांपांपांपांपांपांपा तो ये 25 साल तक चलता है और इसको ये दी देश में अब ये करीब 2 लाख हेक्टर में है उसमें रुची जो कर रहा है वो करीब 50,000 हेक्टर में कर रहा है बाकी माने करीब करीब जो है 25 परसेंट जो शेर है वो रुची का है इसको तो तो और बढ़ाये जाए ये दी 20 लाख हे करें तो पूरा से आत्म निर्भर देश हो जाए अब बताओ ऐसा इसा इनिसेटिव लेनी की जरूरत है और इसमें ऐसा बहुत कम भी पैदावार नहीं होता है मने इसमें कोई बहुत जादा फिर रख रखाव की जुरत नहीं ठीक है तो फुड़ा सा तो सावधानी रखना प से लेता हम जो अप्लिकेशन जो न्यूट्रेंस करते हैं अब इसको तो ऑर्गेनिक पे भी लेकर आ रहे हैं पूरा जो है स्वामी जी फ्रांड को कट करते ना बंच हमारा फैक्री चेले जाएगा जो पत्तर है पूरा इसमांस पर कटकर के इतरी चलाए जो पूरा रिसाइ अब तो इसके अंदर तो मतलब पूरा गर्मी भी जादा नहीं लगता दो तीन परसंट टेंपरेश कम लेंगें और इसको पाम को कैसा टेंपरेशर चाहिए ज्यादा ठंड में नहीं होता टेकनिकल कर शामी जी 18 से 30 तर्टी डिग्रिस तक हम इजर कल्टिवेट कर रहा है अंदर में टेंपरी ज्यादा भी हो जाएगा तिर भी सस्टेन हो गया है जेनरल टेंटेंज से अप्टु 30-35 डिग्रिस तो आप यहां यहां मैक्जिमम कितना चला जाता है 45-50 तक भी चल अभी अभी ग्रों नीचे नीचे इदर तो ज्यादा नहीं है दूसर जागे तर इ इधर एफेक्ट नहीं है क्योंको तो हमारा खुरार देख बल अच्छल एरिया में तो बहुत अच्छा हो सकता है ना को सले आई तो अच्छेस तो आगे है हमर को पाईले एक ही जमीन तब दूसरा जमीन भी आरहा है लाक सोयल में आ रहा है और रेड सोयल भी आ रहा है लेक पूरा होना चाहिए, soil quality अच्छा होना चाहिए, temperature जो है, वो 10-15 चलेगा, 18-36 तक पूरा होना चाहिए, लेकिन मलेशियन टेंपरेशियर के इसाब से 35 डिग्रीस मैग्जिमाई सकते हैं, लेकिन वहां का रहिन फेट के ओपर गुजबर करते हैं, पूरी जोन में पूरा होना चाहिए, तो फार्टी फेटिग्रीस तब कुछ चलेंगा है, हाँ, चलेंगा है, जोन में पिक्सी साबने साथ है, मेजी जून में जादा तो है, अभी तो मलेशिया से भी जादा पैदा कर रहे हैं, यह हमारा पार्मसुद के ज्यादा लेके है रहा है। यह बीच में नारियट भी लगाया है। पुटराने के उनका गर काई। खेट में बचा हुआ हुआ होगा न। तो प्रूट है यह जो फूट है। यह जो फूट है। इसको 48 आवर्स में प्रांट में ले जाना जरूरी है। तो 48 आवर्स में जाता है तो तेल अच्छी क्वालिटी का मिले। यह तो FFA लेवल बढ़ जाएगा। वहाँ पर इसका क्रेशिंग का भी इनिट लगाना जरूरी होता है। नजदीक मौनाज यह कि 48 आवर्स में पहुंच जाए। एकसो किलोमेटर में, तो ऐसा इसी तरह का अरेंजमेंट है। रूची ने जहाँ पराम प्लेंटेशन कराया है, वहाँ क्रेशिंग यूनिट भी साथ में लगा है।